बॉलिवुड अक्टर श्रद्धा कपूर ने दे दी है सलमान खान, शारुक खान प्रभास और यहां तक की रन्बी कपूर को भी मात तीनों खांस को हरा कर अब श्रद्धा कपूर बन गई है बॉलिवुड की क्वीन श्रद्धा कपूर ने रच डाला है इतिहास श्रद्धा कपूर की लाडली बेटी श्रद्धा कपूर ने वो काम कर दिया है जो अब तक आलिया भर दिपिका बादुकॉर कोई भी नहीं कर पाई श्रद्धा कपूर बन चुकी है अब बॉलिवुड की क्वीन क्यूंकि उन्होंने एक ऐसा इतिहास रच डाला है जो अब तक सिर्फ और सिर्फ बॉलिवुड में तीनो खांस यानि शारुक खान, आमिर खान और सल्मान खान ही रच सकते थे लेकिन श्रद्धा कपूर तो इनसे भी तीन कदम आगे निकल गएगी अब यह पूरी खबर क्या है वो बताने से बेले जरसकी में हमेशे आपसे बोगी हूँ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चानल को सब्स्प्राइब करना मत भूलेगा जी हाँ, श्रद्धा कपूर की फिल्म 3-2 आई थी, यह तो आपको याद ही होगा और अगर नहीं देखी तो आपको जल भी यह फिल्म देख लेनी जाहिए क्योंकि इस फिल्म की हर कोई तारीफ कर रहा है पिछले महीने 15 अगस के मौके पर रिलीज हुई यह फिल्म अब तक वॉक्स आफिस पर लगातार कमाई पर कमाई कर रही है आपको बता दे इस फिल्म को रिलीज हुए अभी सिर्फ एक महीने और 9 दिन का ही वक्त भीता है लेकिन इतने कम वक्त में अभी से ही श्रदा कपूर की ये फिल्म 3-2 छे सो करोर से भी जादा की कमाई कर चुकी है आपको बता दे कि हिंदी कैसी लैंग्वेज है इस लैंग्वेज में अभी तक बॉल वॉड में सिर्फ तीन खांस नहीं जैसे आमिर खान की पीके हो गई, आमिर खान की फ्री इडियट्स हो गई, आमिर खान की फिल्म गजनी हो गई कुछी फिल्म में है जो इतनी अच्छी कमाई कर पाई है जैसे प्रभास की फिल्म बाहु बली और बाहु बली 2 होगी यही फिल्मे थी जो 500 करोड की क्लब में शामिल हुई थी लेकिन शर्दा कपूर तो इनसे भी तो कदम आगे निकल गए जिन्होंने हिंदी बेल्ट में इस फिल्म ने 600 करोड की कमाई कर दी आपको बता दे कि स्टी टू ऐसी पहली फिल्म मिल गई है जिसमें कॉमेडी और होरर दोनों हैं और इसके बावजूर ये फिल्म 600 करोड से जादा की कमाई करने में काम्याब हो गई है और सबसे हरानी की बात है कि ये फिल्म यहीं नहीं रुक रही लगातार इस फिल्म की जो कमाई के आकरे हैं वो बढ़ते जा रहे हैं इस फिल्म में शर्दा कपूर हो, राज कुमार रा हो, सब ने वहतरीन आक्टिंग की है और इस फिल्म में चाहे आक्टिंग हो, चाहे गाने हो, अक्षे कुमार का भी कैमियो रोल नजर आया साथ ही वरुन धवन भी एक कैमियो करते नजर आया और इन सब चीजों ने मिलकर इस फिल्म को सूपर दूपर हिट बना दिया यहीं वज़े है कि इस फिल्म की लगातार कमाई बढ़ती जा रही है और शर्दा कपूर के साथ अब हर बड़ा डारेक्टर और बड़ा हीरो भी काम करने चाहता है आपको बता दे जैसे शारुखान की फिल्म पठान है रणबी कपूर की फिल्म एनिमल है यह फिल्म भी 600 करोड से जादा की इस फिल्मों ने भी कमाई की थी लेकिन एक महीने 9 जिन के अंदर यह फिल्म में इतना नहीं कमा पाई थी जितनी शर्दा कपूर की फिल्म में 600 करोर कमा लिये हैं अब आगे शर्दा कपूर की ये फिल्म और कौन-कौन से रेकॉर्ड कायम करती है ये देखना वेल चस्टोगा फिलाल आज के मैंस वीडियो में इतना ही मुझे उमीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चानल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा